हेलो एबरीबन मैं स्वारवदू मैं ग्रेंट ब्रेंट सिंधी मीडियम पर आपका स्वागत करता हूँ उमीद करता हूँ बहुत बढ़िया होंगे और आज हम देख रहे हैं पाट बार प्रिष्ठी से त्रफल और आयतन में प्रस्णावली 12 दस्मनों दो इससे पहले मैं एक बार आपको याद दिला देता हूँ कि हमने उधारण संक्या 5-6-7 पिछली क्लास में किया था जहां हमने सीखा था कि अगर कुछ ठोस आकृतियां जैसे की संकु हो गया बेलन हो गया अर्ध गोला हो गया इनको सन्योजित किया जाए आपस में जोड़ा ज प्रोवाइट करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन विद फुली और्गनाइज्ट कोर्स और डेली प्राक्टिस प्रॉब्लम्स के साथ यहां हिंदी मीडियो बिद्यारतियों को मिलती है छटी से लेकर बारवी क्लास तक की सारी क्लासेज और वहीं इंगलिस मीडियम स्ट क्लासेज बिल्कुल फ्री और कोस्ट मतलब इन क्लासेज को देखने के लिए आपको किसी भी प्रकार का कोई पेड सब्सक्रिप्सन वगारा नहीं करना पड़ता सब कुछ यूट्यूब चैनल पर आपके लिए बिल्कुल फ्री में अवेलेबल कर दिया गया है तो भाई ज आप यहां से बिल्कुल अपनी बहतरीन तयारी कर सकते हैं आज ओ क्वेशन नमर बन पर क्वेशन नमर बन में बोल रहा है कि एक ठोस एक अर्धगोले के ऊपर खड़े एक संकु के आकार का है एक अर्धगोला है आपके पास कुछ इस प्रकार का कुछ इस प्रकार का जिनकी त्रिज्जाएं एक सेंटीमीटर है मतलब इन दोनों की ही त्रिज्जाओं की बात की गई है कि दोनों की ही त्रिज्जाएं एक सेंटीमीटर के बराबर है तता शंक की उचाई उसकी त्रिज्जा के बराबर है उचाई भी शंक की कितनी होगे यहां से लेके यहां तक कि ये भी एक सेंटीमीटर के बराबर ही है सब कुछ एक सेंटीमीटर है तो आपको आयतन निकालना है इस पूरे ठोस का किसके पदों में पाई के पदों में मतलब कि पाई का मान नहीं रखना है आज ओ खेलते हैं बढ़िया आसान क्वेस्टन है अतिलगुतरी में एक क्वेस्टन पूछा जा चुका है बात करेंगे ठोस का आयतन बराबर ठोस का आयतन कितना हो जाएगा जल्दी बताएंगे आप लोग ये फॉर्मूला लिखना आना चाहिए आगे की कहानी तो सबको आती है लिखेंगे अर्ध गोले का आयतन अर्ध गोले का आयतन प्लस शंकु का आयतन अर्ध गोले का आयतन प्लस शंकु का आयतन शंकु का आयतन तो इन दोनों के आयतन का फॉर्मूला आप सभी लोगों को याद होगा जहां तक मुझे उम्मीद है 2 बटे 3 πi r cube अर्दगोले का होता है और 1 बटे 3 πi r square h किसका होता है शंकु का आयतन होता है अब हमें πi का मान तो रखना ही नहीं है तो r और h, r का भी मान, सब के r का मान 1 है इसकी उचाई 1 है तो जहां भी r और h दिख रहा है वहाँ पर आप 1 और 1 रखेंगे 2 बटे 3 πi, 1 का cube प्लस 1 बटे 3 πi, 1 का square गुड़े 1 तो यह हो जाएगा 2 बटे 3 πi 1 का cube तो एक ही होगा छोड़ो उसको प्लस यहाँ पर आ जाएगा 1 बटे 3 πi 2 बटे 3 और 1 बटे 3 मिलके 3 बटे 3 πi हो जाएगे 3 बटे 3 कैंसिलों के 1 हो जाएगा मतलब इसका अंसर आगया πi cm में है तो cm3 आयतन जबी भी निकालेंगे उसका जो मातरक होता है उसकी जो यूनिट होती है cm3, m3 इस प्रकार से तो यह बहतरीन question था एक बड़ेंगे अपने प्रसन संख्या 2 की तरफ question number 2 की तरफ क्या बात हो रही है एक engineering के विद्यार्थी रचेल ने एक पतली aluminum की seat का प्रयोग करते हुए एक model बनाने को कहा गया जो एक ऐसे बेलन के आकार का हो जिसके दोनों सिरो पर संग को जूड़े हूँ पता नहीं कौन सा rocket बना रहा है और प्रित्वी को छेदखे अंदर भी चला जाए देख रहे हो इस प्रकार का rocket रचेल बनाना चाहा रहा है ना rocket कम और गिल्ली डंडे जैसा ज़्यादा लग रहा है गिल्ली डंडा खेले हो तुम लोग गिल्ली डंडा खेले हो क्या है ना समझ गये तो ऐसा model बनाना चाहा है और जिसका आयतन निकालना है इस model का व्यास जो है वो 3 cm है व्यास का मतलब यहां से लेके यहां तक यह पूरा का पूरा कितना है यहां से लेके यहां तक यह पूरा का पूरा 3 cm है इस model का व्यास जो है 3 cm और इसकी संपुर्ड लंबाई 12 cm है संपुर्ड लंबाई कहा से कहा तक तो भाई इस वाले side से लेके इस वाले side तक मतलब बिल्कुल end to end जो है वो 12 cm है कितना 12 cm की इसकी लंबाई हो गई यदि प्रत्यक शंक की उचाई 2 cm हो यह वाला संक भी 2 cm उचा है यहां से लेके यहां तक उचाई होती है यह वाला संक यहां से यहां तक 2 cm उचा है और यह वाला भी संक यहां से यहां तक कितना 2 cm यह भी उचा है तो हमें क्या करना है हमें model के रचेल द्वारा बनाए गए model में अंतर्विष्ट हवा का आयतन ग्याद करना है तो देखो हवा का आयतन कैसे ग्याद करेंगे इस पूरे model का आप आयतन निकालेंगे तो हवा उतनी ही भरी रहेगी जितना इसका आयतन होगा तो हवा का आयतन निकालने के लिए आप दोनों संकों का आयतन और इस बेलन का आयतन निकालेंगे दिक्कत वाली बात यहां पर आ रही है सर की बेलन का आयतन निकालने के लिए हमें बेलन की उचाई चाहिए यहां से लेके यहां तक अब ये कैसे निकालेंगे तो पूरा कितना है 12 ये फालतू आ रहा है ये फालतू आ रहा है इतनी दूर ये फालतू आ रहा है और इतनी दूर ये फालतू आ रहा है तो जो भी फालतू चीज़े आ रही उनको हम माइनस कर देंगे तो पूरे बारे में से ये वाला दो और ये वाला दो मतलब की कुल मिला के 4 माइनस करेंगे तो इसकी उचाई कितनी आ जाएगी 8 cm, कितनी 8 cm, क्लियर है बाते, अब हम क्या करेंगे, हम फॉर्मूला लिखेंगे तो लिखेंगे, रचेल द्वारा बनाए गए मॉडल में अंट और इसमें जोड़ देंगे दो बार संकु का आयतन, क्योंकि दो संकु हैं, दोनों एक जैसे हैं, तो हम ऐसे लिख सकते हो कि संकु का आयतन, प्लस संकु का आयतन, लेकिन ऐसे लिख क्या फायदा, दोनों तो भाई-भाई हैं, एक जोड़वा संकु हैं ये, एक जैसे संकु का आयतन आपके पास निकल के अपने आप आ जाएगा अब इनके फॉर्मूला लिखने की बारी है जो आप लोग पेज पलट के पीछे से देख लेते हैं बार बार कब तक करोगे बोड एक्जाम में किताब लेके नहीं जाने को मिलेगा है ना ऐसे जाना पड़ेगा तो फॉर्मूला भाई याद कर लो जितनी जल्दी हो पाए याद कर लो ये पेज पलट के देखने वाला सिस्टम बंद करो बेलन का आयतन कितना होता है पाई आर स्क्वाइर एच कितना पाई आर स्क्वाइर एच प्लस दोनों का आर एक जैसा है तो दो गुडे तो दो गुड पास भी है यही वाली त्रिज्या इसके पास भी है लेकिन कहीं न कहीं उचाई दोनों की अलग अलग है शंकु की उचाई दो है और बेलन की उचाई कितनी है आठ है तो त्रिज्या एक जैसी है तो त्रिज्या को आप आर रहने दो कोई दिक्कत नहीं लेकिन उचाई अलग तो इसको h1 बोलेंगे और इसको क्या बोलेंगे h2 बोल देंगे अब इन्वे से common क्या आ रहा है πाई r square common आ रहा है h common नहीं आएगा दोनों का h अलग अलग है तो ये बात आप ध्यान देंगे h1 यहाँ पर बच गया प्लस 2 बटे 3 यहाँ पर क्या बच गया h2 बच गया है ना अब सब का मान रख दो पाई का मान लिग दिया 22 बटे साथ क्योंकि यहाँ पर कुछ दिया है नहीं जब दिया नहीं है तो 22 बटे साथ गुड़े r square यह किसका r है तो r तो दोनों का एक जैसा है r कितना 3 बटे 2 क्योंकि व्यास कितना है model का 3 है तो radius कितना हो जाएगा 3 बटे 2 और इसका square हो रहा है तो एक बार और गुड़ा कोश्टक में h1, h1 किसको लिया है आपने बेलन वाले को बेलन का h1 कितना है? 8 है बेलन का h1 कितना है? 8 है प्लस 2 बटे 3 h2 h2 किसकी उचाई है? शंक की उचाई है और शंक की उचाई कितना है दी हुई है? 2 cm तो शंक की उचाई को लिख देंगे 2 अब इसको solve करेंगे भाई और आपका answer आपके पास हो जाएगा कैसे? उड़ाओ इसको क्या उड़ रहा है? 2 से 22 को उड़ा दिया 11 आ गया 8 प्लस 4 बटे 3 8 प्लस 4 बटे 3 को solve करेंगे तो कितना आ जाएगा? 3 बटे 24, 24 और 4, 28 बटे 3 कितना? 28 बटे 3 14 से 28 को काट दिया 2 बार 3 से 99 को काट दिया 33 बार 33 गुड़े 2 कितना होता है? 66, 66 क्या cm3, cm3 आयतन निकाल रहे हो तो क्या? cube हो जाएगा क्या और कुछ पूचा है? कुछ नहीं पूचा है भाई? तो इतनी हवा इस पूरे model के अंदर आएगी 66 cm3 जल्दी से इसका एक बार स्क्रीन सॉट लेंगे और बढ़ेंगे अपने next question की तरफ बढ़ेंगे अपने next question की तरफ time लगेगा और time पहली बता दिया मैं कि इसमें time लगता है तो time देंगे और बेहतरीन तरीके से कैसे solve करते हैं वो मैं आपको सिखा रहा होंगा इसको ध्यान देना यहापे यह question आ जाता है तो लोग में भी चासनी होती है रस गुलाब जामुन में भी क्या होती है चासनी होती है चासनी कितनी है जितना भी उस गुलाब जामुन का आयतन है मान लो यह गुलाब जामुन है इस गुलाब जामुन को ऐसे पकड़ के मैं निचोड़ तो इसमें से चासनी निकलती है तो वो चासनी कितनी है जितना इसका आयतन है उसका 30% कितना है चासनी है ये बात क्लियर है ना ये बात क्लियर है कि चासनी क्या होती है और किस प्रकार इस गुलाब जामुन के अंदर चासनी भर गई है चासनी है 30% 45 गुलाब जामुनों में ल देखो math teacher कभी-कभी हलवाई का भी काम करते हैं जैसा कि मैं भी कर रहा हूँ गुलाब जामुन बना रहा हूँ लेकिन ये बात है ये बात है कि हलवाई से जल्दी मेरा गुलाब जामुन बन जाएगा देखो बन गया ये रहा गुलाब जामुन बीच में बेलन है और दोनों ह अर्धगोलाकार किनारे है इसके इसकी संपुर लंबाई पूरी की पूरी लंबाई है पाँच सेंटीमीटर कितनी पाँच सेंटीमीटर इसकी यहां से लेके यहां से लेके यहां तक की यह पूरी लंबाई कितनी है यह पूरी लंबाई है पाँच सेंटीमीटर तो इसको लि दसमलो आठ का आधा कितना एक दसमलो चार सेंटीमीटर ये बात समझ पा रहे हो ये बात समझ पा रहे हो अब मुझे जला बताना कि जो बीच में बेलन दिख रहा है बेलन जो दिख रहा है इसकी उचाई कितनी हो जाएगी इसकी उचाई कितनी हो जाएगी तो लिखेंगे ब जब ये त्रिज्जा जो थी एक दस्मलो चार तो अर्ध गोले में सब कुछ त्रिज्जा ही होता है, इसको यहां से मिला दिया तो यह भी त्रिज्जा, यह भी एक दस्मलो चार, इसको यहां से मिला दिया तो यह भी त्रिज्जा, यह भी एक दस्मलो चार, मुझे निकालना है यहां से लेके यहां तक बेलन की उचाई कहां से लेके कहां तक तो यहां से लेके यहां से लेके यहां तक बेलन की उचाई निकालना है पूरे में से फालतू चीज यह वाली वाइट वाला और यह वाला कर देंगे एक दसमलो चार इधर वाला और एक दसमलो चार उधर वाला इन दोनों को माइनस करेंगे तो एक दसमलो चार और एक दसमलो चार कितना आ जाएगा दो दसमलो आठ आ जाएगा अब पांच में से आप दो दसमलो आठ को माइनस करेंगे तो दसमलो दो आपके पास आ अब खेलते हैं लिखेंगे एक गुलाब जामुन का एक गुलाब जामुन का आयतन जो होगा वो कैसे कैसे निकालोगे आप तो ध्यान देना कैसे निकालोगे यहां एक गुलाब जामुन का आयतन हम सबसे पहले बेलन का आयतन लेंगे बेलन का आयतन और बेलन के आयतन के साथ इसके किनारों पर दो बार अर्ध गोला लगाया है तो दो बार अर्ध गोले का आयतन कोई डाउट है क्या इस लाइन में इस लाइन में तो I hope कि किसी को डाउट नहीं होगा एक एक लाइन बहुत ध्यान से समझते चलेंगे इस question को मैं थोड़ा दिरे-दिरे ही कराऊँगा क्योंकि कहीं ना कहीं इस question में आपको doubt रहता है आपको भी पता होगी ये बात तो एक एक लाइन को बिल्कुल पकड़ के ध्यान से चलते हुए चलना है मेरे साथ बेलन का आइतन होता है दोस्त कितना पाई आर स्क्वाइर एच प्लस दो गुड़े अर्ध गोला अर्ध गोले का आइतन कितना होता है अर्ध गोले का आइतन आपका होता है दो बटे तीन पाई आर क्यूब ठीक है अब यहाँ पर h अलग-अलग है तो दोनों को अलग-अलग लेंगे देखो यहाँ पर r r सबका एक जैसा है इसकी भी तरिज्या अर्ध गोले की भी तरिज्या कितनी है 1.4 इस पूरे बेलन की भी तरिज्जा कितनी है 1.4 तो R में कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है R में कोई दिक्कत वाली बात नहीं H केवाल इसी के पास है तो कहीं भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है हमारा common आ रहा है πाई R square common आ रहा है दोनों में से πाई R square यहां से बच गया H प्लस यहां पे दो दुना चार बटे तीन आर अब इसको हम कैसे करेंगे तो पाई का मान पाई का मान पाई का मान कुछ नहीं दिया है तो 22 बटे साथ ले लो भई 22 बटे साथ गुड़े आर आर कितना था हएक दस्मलो चार स्क्वाइर हो रहा है तो दो बार गुड़ा हो जाएगा है किसका फॉर्मूलर लिखा हूं जिसमें चाया है h आया है बेलन वाले में, तो h बेलन का लेना है, प्लस 4 बटे 3 आर, आर कावान कितना है, 1.4, कोई दिक्ट यहां तक नहीं है, अब इसको solve करेंगे, 7 से 1.4 को काटोगे, तो 10.2 हो जाएगा, 22 गुडे, 22 गुडे, 14 दुना 28, 10.28, और ब्रैकेट में जो आप, देखो, 22 इसको लिखेंगे तो 2.2 प्लस, 2.2 प्लस, इनको गुड़ा करो 14 चोपका 56, 5.6 बटे 3, 5.6 बटे 3, और आगे स्वाल्व करेंगे, 22 गुडे, 10.28 और आगे कितना हो जाएगा, 3 दुना 6 और 3 दुना 6, 6 दस्मलो 6 दन, 5.6 बटे 3, फिर आगे 22 गुडे, 10.28 गुडे, इन दोन को जोड़ो, 6, 6, 12, 2, carry 1, 6, 5, 11, और एक 12, 12 दस्मलो 2, बटे 3, इतना सेंटीमीटर क्यूब, इसको हम पूरा सॉल्व नहीं करेंगे, हमसे यह तुरी ना पूछा है कि एक गुलाब जामुन का वॉल्यूम कितना है, है ना हम पूरा सॉल्व नहीं करेंगे, ठीक है, तो इन और चासनी कितनी है, केवल और केवल 30%, पूरे वॉल्यूम का केवल और केवल कितना 30%, तो लिखेंगे, एक गुलाब जामुन में, एक गुलाब जामुन, गुलाब जामुन ऐसे लिख देता हूं है, एक गुलाब जामुन में चासनी कितनी हो जाएगी, जो भी आंसर आया है उसका 30% ये पूरे गुलाब जामून का वाल्यूम है चासनी केवल और केवल कितनी है 30% तो इसका 30% निकाल देंगे तो उतनी चासनी हो जाएगी एक गुलाब जामून में तो लिखेंगे 30% 30% का मतलब 30 बटे 100 गुड़े ये सारी बाते हैं 22 गुड़े 10 मलो 2 8 गुड़े 12 द आगे आपना इतना सेंटीमीटर क्यूब ये तो चासनी एक गुलाब जामून में है ये कितने में है एक गुलाब जामून में आपको कितने में निकालना है 45 गुलाब जामूनों में कितनी चासनी होगी पहले इतने का इसक्रीन सौट लेंगे ये मैं कुछ अटाओंगा कु तो यह आपके पास एक गुलाब जामून की चासनी है, है ना, खाना नहीं है, इसको अभी, अभी बचाके रखना है भई, अब लिखेंगे 45 गुलाब जामूनों में चासनी, कितनी हो जाएगी, चासनी, तो जो भी आपका अंसर आया है, एक का पता है, 45 का पूछ रहा है तो 45 गुड़े क्या क्या है 22.28 12.2 बटे में कितना बटे में है 10 ठीक है अब इनको गुड़ा करना पड़ेगा और तभी आंसर आएगा है ना कैलकुलेशन है थोड़ी सी कोई दिक्कत वाली बात नहीं ओड़े साफ आट साट 25 जसमलो बटो उस्थान पर यहां तो 9 गुड़े और 122 को गुड़ा करेंगे तो 11 12 22 करी हो गया दो 11 12 22 24 करी टू 11 11 12 13 दसमलों कहा लगेगा सर एक अस्थान पे एक तीन चार दो और किसको गुड़ा करना है एक करी वन साथ दो नौ और एक दसाथ अठार करी वन 6 12 और एक तेरह तीन करी वन तो ये कितना दसमलों कितने अस्थान पे तीन अस्थान पे तो 339 दसमलों कितना आ गया करेंगेन क्यर्ण को पूसक्तों आज़ाओ एक करना लगा ने को अब कर लेँग और चार ना है और तो यहां तो यह चैंतों और चार काट प्रस इताने और नहीं गड़े कुछ इस प्रकार के हैं, संक्वा कार गड़े, चार हैं ऐसे, गनाप की विमाय आपको दी हुई है, लंबाई, उचाई, चोड़ाई, सब कुछ दिया हुआ है, LBH, लंबाई, चोड़ाई और उचाई, प्रते गड़े की तृज्जा भी दी हुई है, मतलब यह जो अब जरा ध्यान देना मेरी बात को, अगर इस घनाप के आयतन में से, पूरे घनाप का आयतन निकाल लिया, तो सब कुछ आ गया, लेकिन आपने ये लकड़ी काट के फेक दी, इतनी इतनी चार लकड़ियां काट के फेक दी, तो पूरे घनाप का आयतन निकालो, चारो जो चार लकड़ीयां फेकी हैं, पूरे घणाव के आयतन में से उन चारों को किया करदेना है? माइनस कर देना है, काम खतम. पूरे घणाव का आयतन बराबर तो, पूरे घणाव का आयतन और यहां से माइनस कर देंगे दोस्त किसको, यहां से हम माइनस कर देंगे क्या चार गुड़े शंकु का आयतन जिसमें पेन हम फसाएंगे चार गुड़े शंकु का आयतन ऐसे चार बने हैं तो चारों को माइनस कर देंगे क्योंकि ये लकडियां, 4 संकु जितनी लकडियां काटके निकालके फेक दी गई तो माइनस कर दो, फेक दिया तो माइनस, अब कैसे करेंगे, घनाब का आयतन क्या होता है, L गुड़े, B गुड़े, H, माइनस 4 गुड़े, संकु का आयतन कितना होता है, 1 बटे 3, पाई R में, तो इसमें तो सब कुछ पता है, इसमें भी लंबाई, उचाई, चोड़ाई, सब कुछ पता है, और सब कुछ देखो जरा सेंटीमीटर में है, क्या, ये बार-बार चेक करना है, सब कुछ सेंटीमीटर में है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं है, फटा-फट से मान उठाओ और यहाँ पर रख दो L गुड़े B गुड़े H करेंगे तो 15 गुड़े 10 गुड़े 3.5 माइनस 4 गुड़े 1 बटे 3 गुड़े पाई, पाई का मान कितना लेना है कुछ दिया नहीं है तो 22 बटे 7 ले लेते हैं R, R कितना है शंकु का 0.5 तो इसका स्क्वाइर करेंगे तो 0.5 का स्क्वाइर क्या हो जाएगा 0.5 गुड़े 0.5 और उचाई, उचाई कितनी है 1.4, कितना 1.4 7 से 1.4 को काटेंगे तो 0.2 बचेगा और कुछ नहीं कट रहा है इधर आ जाओ, यहाँ पर देखो 15 गुड़े 3.5 जब 10 से गुड़ा होगा तो इसका 0 इसके डेसिमल को बाहर निकाल के फिक देगा और यहाँ पर आए जाएगा 35 3.5 गुड़े 10 कितना 35 माइनस 4 बटे 3 4 बटे 3 कर दिया गुड़े जब आप 22 को दसमलो 5 से गुड़ा करते हैं 22 को दसमलो 5 से गुड़ा करते हैं तो 11 आता है कभी भी दसमलो 5 से किसी संख्या को गुड़ा करना है तो गुड़ा उड़ा कुछ मत करो इसी संख्या को आदा कर दो क्योंकि दसमलो 5 का मतलब होता है एक बटे 2 तो 22 को आदा कर दिया 15起ंद 5 125 से कुना है तो 270 एक आूप है ना पांच दुना 20 और 12 को आदा कर दिया है तो fertilis कोई कहीं से कोई दिक्कत नहीं है आगे बढ़ते हैं पंद hebben 35 75 75 75 35 और 45 तूर साथ कितना साथ 521- Dru बावन माइननस इन इन सब को गुड़ा करेंगे उपर वालों को तो 4.4 आ जाएगा बटे में 3 3 LCM लेलो पहले तो 3 जाएगा इसमें गुड़ा होगा या एक काम कर चलो यही कर लेते हैं 3 जाएगा इसमें गुड़ा होगा 3 5 15 5 क्यारी 1 3 2 6 और 1 7 3 5 15 माइनस चार दसमलो चार इसमें से जब आप चार दसमलो चार घटाएंगे तो कितना आ जाएगा 1570 दसमलो चे बटे तीन यही आएगा ना जोड़के देख लो चेटार दस और चार और सुन और एक पाच ठीक है क्लियर है कोई दिक्कत वाली बात यहां तक यह तीन से बात करो ज़रा 3 5 15 3 2 6 और एक साथ 3 3 9 और एक 10 16 हो गया 3 5 15 3 3 9 इतना सेंटीमीटर इसक्वायर यह आ जाएगा कलमदान में लकडी का आयतन कितना 523 दसमरों 5 3 जल्दी से एक बार स्क्रीन सॉट लेंगे इसका जल्दी से एक बार स्क्रीन सॉट लेंगे और बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्वेस्टन नंबर 5 की तरफ यह रहा एक बरतन एक उल्टे संकु के आकार का है अच्छा ऐसा कुछ ऐसा कुछ है क्या बरतन उल्टे संकु के आकार का है ना आइसक्रीम आइसक्रीम का कौन इसकी उचाई 8 cm है और इसके उपरी सिरे की तरिज्या 5 cm है ये खुला हुआ है तरिज्या और यहाँ पर 5 cm की तरिज्या है और इस बरतन की जो उचाई है वो कितनी है 8 cm यह उपर तक पानी से भरा हुआ है इसमें पानी भर दो, कहा तक बिलकुल ऊपर तक सर पानी भर दो पूरा डबा डब पानी भरा हुआ है बृम क्या होता है? उतारा जब घुलास एक अग्दम भर दो कि अब उसमें एक बूंद भी पानी नही आएगा तो बोलते हैं बृम तक भरा हुआ है आरी बात समझ में पानी भर दिया यह उपर तक पानी से बरा हुआ है जब इस बरतन में सीसे की कुछ गोलियां जिन में प्रतेक की त्रिज्या दसमलों 5 cm है इसमें डाली जाती है तो इसमें से भरे पानी का एक चोथाई भाग बाहर निकल जाता है समझना ध्यान से मेरे पास कुछ छोटे-छोटे गोले हैं यह गोले हैं बृत नहीं है गोले हैं चोटे-छोटे हैं अब इन गोलों को मैं उठा के इसमें डालूंगा बहुत सारे हैं मुझे पता ही नहीं कितने हैं आपको भी नहीं पता वही तो निकालना है कि कितने गोले हैं कितने गोले हैं जैसे ह एक कोला डालोगे तुरंत पानी यहां से टब के बाहर आजाएगा दूसरा डालोगे और पानी बाहर आएगा तीसरा डालोगे और पानी बाहर आएगा ऐसा होता है कभी बाल्टी भर लेना बाल्टी नहीं टब भर लेना बड़ा सा है ना और घर में जो छोटा बच्चा हो उ जितना उस छोटे बच्चे का आयतन होगा मतलब उस बच्चे का आयतन जितना होगा उतने ही उतना ही आयतन का पानी बाहर निकल जाएगा तो इसमें जैसे ही मैं एक गोली डाला तो एक गोली का पानी का आयतन बाहर निकल गया आरी बात समझ में यह बात समझ में आ गई कि ए एक गोले का जितना आयतन होगा उतना पानी बाहर निकल जाएगा यही के खेल खेलना है हमें पता है कि एक चोथाई भाग पानी बाहर निकल जाता है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं हम यह ग्याद करते हैं कि कुल कितना पानी बाहर निकला अब इसके लिए मुझे शंकु का आयतन निकालना पड़ेगा मतलब इसमें कितना पानी भरा है कुल मिला के कितना पानी भरा है वो निकालने के बाद मैं उसका एक चोथाई कर दूँगा तो उतना पानी क्या हुआ बाहर निकला है मतलब इसमें जितना भी पानी भरा है इस शंकु में जितना भी पानी भरा हु चोट लग जाएगी इसको धीरे से चानला है शंघु का ऐतन बराबर क्या होता है एक बटे तीन पाई आर सक्वार एच एक बटे तीन पाई का मान कुछ नहीं दिया है 22 बटे शाते लेंगे 22 बटे साता आर आर कितना है संकु का 5 25 सेंटी मीटर नहीं तरिज्जा तो पांच का स्क्वेर 5 गुले 5 और है कितना है है taking 8 तो यह पर लिख दिया इसको ज्यादा मन करें निकालो बैठके तो यह हम नहीं निकालेंगे यहीं पर लिख दिया कि इतना सेंटीमीटर क्यूब अब जो पानी बाहर आया है तो लिखेंगे गोलियां डालने के बाद सीसे की गोलियां डालने के बाद इस पानी का एक चोथाई भाग बाहर निकल जाता है गोली डालने के बाद बाहर निकला हुआ पानी गोली डालने के बाद बहुत सारी गोलियां है तो यहां गोलियां लिख ले ना गोलियां डालने के बाद बाहर निकला हुआ पानी का आयतन कितना हो जाएगा यह तो यह हो जाएगा वन चोथाई इस पूरे आयतन का कितना वन चोथाई एक चोथाई इस पूरे आयतन का, एक चोथाई का मतलब होता है एक बटे चार, किसका एक बटे चार? इस पूरे आयतन का मतलब एक बटे तीन, बाइस बटे साथ, पाँच, पाँच और आठ सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है इसको भी मैं अभी छेड़ूंगा ही नहीं, छेड़ना चाओ तो संख्या निकालनी हो जबी भी संख्या निकालनी हो जबी भी गोलियों की संख्या निकालनी हो तो क्या करोगे आप समझना ध्यान से कहीं भी संख्या निकालनी हो गोलियों की संख्या निकालनी है बड़ा वाला आयतन ऊपर और छोटा वाला आयतन नीचे बड़ा वाला आयतन तो यहाँ पर यह सारी चीज़े उपर आ जाएंगी कौन कौन 22, 5, 5 और 2 22, 5, 5 और 2 यह उपर आएंगी यह नीचे यहाँ पर भी है तो यहाँ पर भी नीचे ही रहेंगी तो यह उपर लिख दिया कुल पानी जितना निकला हुआ है वो और एक गोली का वॉल्यूम कहां रखेंगे नीचे रखेंगे अब एक गोली का वॉल्यूम कितना होता है सर 4 बटे 3 पाई आर क्यूब कितना होता है 4 बटे 3 पाई आर क्यूब नीचे से लिख रहे हो तो नीचे से लिखेंगे 4 बटे 3 है तीन उपर चला जाएगा 4 बटे 3 पाई R क्यूब पाई का मान लिखो 22 बटे 7 22 बटे 7 R क्यूब R कितना है र कितना है गोली का कहां गया धसमलो 5 सब कुछ सेंटीमीटर में ही तो है न हाँ दसमलो 5 तीन बार लिख दो यहाँ पर धसमलो 5 गुड़े इसको थोड़ा सा इधर करेंगे एक दसमलो 5 मेरा यहाँ पर आ नहीं पा रहा है तो गोलियों की संख्या समझ में आया क्या कैसे लिखा मैंने जितना पानी गोलियों की वजह से जभी भी संख्या निकालनी हो आपको आयतन से संबन्दित बड़ा वाला आयतन उपर छोटा वाला नीचे अब बड़ा वाला आयतन गोलियों की वज़े से जो कुल पानी निकला है वो और एक गोली की वज़े से जो पानी निकलेगा वो मतलब एक गोली की वज़े से कितना एक गोली का जितना आयतन होगा वो नीचे और कुल गोलियों के आयतन से जितना पानी बाहर निकला हुआ है वो उपर कुल बटे एक, कुल बटे एक, कुल बटे एक, क्लियर है बाते, ठीक है दसमलो 5, अच्छा लिख तो दिया था मैं, 22 गुडे, पाई, आर स्क्वाइर, एच अच्छा आरक्यू, पाई, आरक्यू, पाई हो गया, 22 बटे साथ, आरक्यू भी हो गया, ठीक है बहुत ही बढ़िया, अब यहां से काटा पीटी करेंगे, 22 से 22 कट गया, देखो दसदाइम, सो, सो दुना, 200, बटे, चार गुडे, दसमलो 5, दसमलो 5 जब गुडा करते हैं तो इसको आधा कर देते हैं, दो गोलियों की संख्या निकलके कितनी आ गई, 100 गोलियां, मतलब इसमें हमने 100 गोलियां डालेंगे, तब जाके 1 बटे, 4 पानी बाहर निकल जाएग है, जल्दी से इसका स्क्रीन सॉट लेंगे और बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्वेशन नमबर 6 की तरफ, यह रहा क्वेशन नमबर 6, उचाई 220 सेंटीमीटर और आधार व्यास 24 सेंटीमीटर वाले एक बेलन पर एक दूसरा बेलन खड़ा किया गया है, जिसकी उचाई इ दिया है 220, उचाई कितना दिया है 220 सेंटीमीटर और आधार का व्यास, व्यास से कोई मतलब नहीं व्यास लिखा भी मत करो, नहीं तो गलती हो जाती है, तो हम लिख देंगे 12 सेंटीमीटर, व्यास को आधा करके सीधे त्रिज्या लिख दिया, जिस पर एक दूसरा जानी है, इसकी उचाई है 60 सेंटीमीटर सर, 60 सेंटीमीटर और इसकी त्रिज्या है 8 सेंटीमीटर, इसकी त्रिज्या कितनी है, 8 सेंटीमीटर, ठीक है, लोहे से बना हुआ है, यह सब कुछ लोहे से बना हुआ है, और 1 सेंटीमीटर क्यूब लोहे का जो दरभ्यमान है, व लिखेंगे अस्तंब का आयतन बराबर अस्तंब का लोहे के अस्तंब का आयतन बराबर हो जाएगा ये सिलेंडर वन बेलन पहले बेलन का आयतन या आधार वाले बेलन का आयतन प्लस उपर वाले बेलन का आयतन लिखेंगे आधार वाले आधार वाले मतलम नीचे वाले आधार वाले बेलन का आयतन प्लस उपर वाले बेलन का आयतन उपर वाले बेलन का आयतन ये दोनों का आयतन न पता चल जाएगा उपर वाले बेलन का आयतन तो यह आपको पूरा आयतन इस प्रकार से पता चल जाएगा ध्यान देना दोनों की त्रिजज्या भी अलग है और दोनों की उचाईयां भी अलग है तो फॉर्मूला कैसे लिखेंगे पहले वाले के लिए पाई आर स्कॉयर एच लेकिन अलग-अलग त्रिज्या और उचाहिए तो R1 और H1 बोल देंगे और इसी प्रकार से दूसरे वाले को R2 और H2 बोल देंगे अब पाई कॉमन ले लिया R1 स्क्वाइर H1 प्लस R2 स्क्वाइर H2 यहां तक कोई डाउट वाली बात है क्या एकदम बढ़ियां आगे करेंगे एक एक करके मान रखेंगे और पाई का मान आपको पहले से दिया है 3-1,4 लिखना है तो यहां पर लेक देंगे दोस्त 3- 1,4 आर वन नीचे वाले की बात हो रही है तो 12 गुड़े 12 और H1 नीचे बाले की बात हो रही है 220 प्लस R2, उपर वाले की तरिज्या 8 है, तो 8 गुड़े 8 और H2, इसकी उचाई कितनी है, 60 सब कुछ cm में है, क्या एक बार री चेक करेंगे, जिससे कि कुछ भी गलती ना हो पूरा question ही cm में है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक है, तो यह आप भी बार बार चेक करते रहेंगे, तीन दसम लो एक चार और यह 12 गुड़े 12 गुड़े 22, कैसे करेंगे इसको तो ध्यान दो कुछ common आ रहा है क्या पूरे में से, common तो हो जाएगा, लेकिन आप लोग वही है कि कनफ्यूज हो जाएंगे, मैं बहुत सौर्ट कट मारूँगा, तो मार दू, कर दू, आसान काम, चलो छोड़ो, ऐसी कर लेते हैं, 12 गुड़े 12 कितना, 144, 144 गुड़े 220, प्लस, 8 गुड़े 8 कितना, 64, 64 गुड़े 60, ठीक है, आप चाहते तो यहाँ से, 4 और 4, 16, यहाँ भी एक चाहर, तीन दसमनो, एक चाहर गुड़े, अब 144 और 22 को गुड़ा करेंगे, 144 और 22 को जब आप गुड़ा करेंगे, तो कितना, 8, 82 और 8, 82, 8, 82, कितना आ गया यह, 8, 88, 16, 8, 2, 10, 11, 2, 1, 3, 3, 1, 6, 8, इन दोनों को गुड़ा किया तो कितना आ गया, 3, 1, 6, 8, और 0 है लास में है, 0 लगा दिया, 6, 24, कैरी हो गया, 2, और 6 गुड़े, 6, 36, कैरी और 2, कितना हो गया, 38, यह इतना आ गया वाई, इनको जोड़ लो, तीन दसमनो, एक चाहर गुड़े, इनको जोड़ो, 0, 0, 0 हो गया, 8 और 4, 12, 2, कैरी, 1, 6, और 8, 8, 6, 14, और 1, 15, कैरी, 1, 3, और 1, 4, और 1, 5, और 3, इतना आ गया, यह आ चुका है आपका क्या, यह पूरे अस्तंब का वाल्यूम आ चुका है, और एक का, इसको गुड़ा भी कर लो, कोई फायदा नहीं यह छोड़ने का, क्योंकि हमें 8 से फिर इसमें गुड़ा करना और अपना अंसर आ जाएगा, तो पहले क्या किया, इसका दसमलो एक अस्थान आगे कर दिया, और यहां पर बच गया, 3, 5, 5, 2, 3, 5, 5, 2 में हम गुड़ा करेंगे, 314 से, कितना जाएगा, 4, 2, 8, 4, 25, 25, 22, 4, 3, 12, 14, जब 1 से गुड़ा करेंगे, 2, 5, 5, 3 हो जाएगा, और जब 3 से गुड़ा करेंगे, 3, 2, 6, 3, 5, 15, 5, carry 1, 3, 15, और 16, 6, carry 1, 3, 9, 10, clear है बात, 8, 2, 6, 5, 11, 11, 12, 13, 3, carry 1, 5, 5, 10, 5, 15, 15, carry 1, 6, 39, 1, 10, 11, carry 1, 1, 1, 1, ठीक है, तो यह आचुका है आपके पास, 1, 1, 1, 5, 3, 2, 8, और दसमलो लग गया, यहां पर इतना सेंटीमीटर क्यूब, इस पूरे लोहे का क्या है, आयतन है, प हमें पता है कि 1 सेंटीमीटर क्यूब लोहे का दरब्यमान अगर 8 ग्राम है, तो इतने का दरब्यमान कितना होगा, एक का पता है, ज्यादा का निकालना है, तो सर हम हमेशा क्या करते हैं, हम हमेशा गुडा करते हैं, तो एक का पता है, और आपको ज्यादा का निकालना है, ध्यान से देखेंगे कैसे निकालेंगे लिखेंगे एक सेंटीमीटर क्यूब लोहे का द्रब्यमान एक सेंटीमीटर क्यूब लोहे का द्रब्यमान लोहे का द्रब्यमान है आठ ग्राम तो अपने पास कितना है एक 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 पांच तीन दो दसमलो 8 cm3 लोहे का दरब बिमान हो जाएगा इसी में 8 से गुड़ा करके लिग दो तो इसमें जब आप 1, 1, 1, 5, 3, 2, दसमलो 8 में आप 8 से गुड़ा करेंगे तो 8, 64, 4, carry 6, 8, 2, 6, 22, carry 2, 8, 3, 24, 2, 26, carry 2, 8, 45, 42, carry 4, 8, 9, 8, 4, 12, carry 1, 8, 9, 8, 9, 8 एक प्लेस पे यहाँ पे दसमलो लगाएंगे इतना ग्राम आप इसको किलो ग्राम में भी बदल सकते हैं ग्राम को जब किलो ग्राम में बदलेंगे तो दसमलो तीन अस्थान मेरी तरफ आ जाएगा क्यों आ जाएगा क्योंकि सर जब gram को kg में बदलते हैं तो चीजों को 1000 से भाग करना पड़ता है एक 1000 से भाग करना पड़ता जब आप इसको 1000 से भाग करेंगे तो 10 मलों 3 अस्थान इधार आ जाएगा और यहाँ पे लग जाएगा तो यह हो जाएगा 892.2624 kg यह आपका final answer हो जाएगा क्लियर है बात है आसान question था कुछ नहीं था इसमें calculation कभी कभी थोड़ा सा लंबा चोड़ा बड़ा सा दे देता है तो उससे tension नहीं लेनी है तो आज आओ बढ़ते हैं अपने next question number 7 की तरफ यह रहा एक ठोस में उचाई 120 cm और तरिज्जा 60 cm वाला एक संकु सम्मिलित है जो 60 cm तरिज्जा वाले एक अरध गोले पर आरोपित है एक अरध गोला है भाई ऐसा कुछ और इसके उपर एक संकु बन रहा है कुछ इस प्रकार से clear है बात ठीके संकु के बारे में दिया है कि उचाई कितनी है 120 cm इस संकु की उचाई दिया है 120 cm इसकी तरिज्जा दिया हुआ है 60 cm तो जो तरिज्जा इसकी या वही तरिज्जा साइद इसकी भी होगी ठीक है अरध गोले के भी तरिज्जा यही है मतलब दोनों की तरिज्जाएं क्या है बराबर है इस ठोस को पानी से भरे हुए एक लंब वृत्तिय बेलन में इस प्रकार सिधा डाल दिया जाता है कि यह बेलन की तली को असपर्स करे यदि बेलन की तरिज्जा 60 cm है और उचाई इतनी है तो बेलन में सेस बचे पानी का आयतन ग्याद कीजिए इसी के साथ एक और फोटो है एक आपके पास बेलन है और बेलन में भरा हुआ है खूब सारा पानी बेलन में क्या भरा हुआ है खूब सारा पूरा उपर तक पानी उपर तक पूरा पानी भरा हुआ है यहां तक है ना यह पूरा पानी भरा हुआ है बेलन में और बेलन की तरिज्जा कितनी है 60 cm जितनी उसकी है मतलब तरिज्जा बराबर जब होती है चीजों की तो इसको लियाओगे तो इसमें बिलकुल fix हो जाएगा ना छोटा ना बड़ है जरा इस खिलोने की उचाई बताना जो भी है यह इसकी पूरी उचाई तो सर ये 60 है तो यहां से यहां तक भी 60 होगा और जब यह भी 60 होगा 120 और 60 पूरा मिलके कितना हो जाएगा 180 सेंटीमीटर यह बात समझ में आई यहां से यहां 120 है अब ये अर्ध गोला है अर्ध गोले में ये तरिज्जा है तो ये भी तो तरिज्जा ही है तो ये भी 60 होगा 60 और 120 कितना 180 सेंटीमीटर मतलब इन दोनों की उचाईयां भी बराबर है इन दोनों का पानी बाहर फेक देगा ये बेलन पुरा पानी से भरा हुआ है जैसे उठा के इसमें डालोगे तो पानी बाहर निकलेगा कितना जितना इसका आयतन होगा तो इसके आयतन में से इसका आयतन घटा देंगे तो बचे हुए पानी का आयतन आपके पास निकल के आ जाएगा तो बेलन में सेस बचा हुआ पानी का आयतन बराबर, पानी का आयतन बराबर, क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा आपका बेलन का आयतन माइनस, पूरे बेलन के आयतन में से उपर वाले का पूरा आयतन माइनस कर देना, लिखेंगे बेलन का आयतन माइनस कर देंगे उपर की पूर का आयतन को माइनस करना है तो इसलिए कोश्टक लगा दिया मैंने माइनस उपर की कहानी क्या है उपर का कहानी क्या है अर्द गोले का आयतन प्लस शंकु का आयतन अर्द गोले का आयतन है किसी का कोई डर अलग नहीं और सबका एक जैसा है उचाई अलग अलग है अब आप बोलोगे कि सर उचाई तो एक जैसी बता FREE अरे बहाई अलग अलग का मतलब इसकी त्रिजिया साठ इसकी उचाई 120 है इस पूरे बैलन की उचाई 180 तो उचाई कि अलग हैं है ना उुचाहियां यहां पर अलग है सब का एक जैसा कोई दिक्कत वाली की प्लस शंक्ख्य को चनिक होता है 1-3 323 придus łaski तो लिखा दिया इसको क्योंकी दोनों की उचाहिया बेलन की और संक्ख्य अलग है बेलन की संपुलड उचाई 180 cm है और संक की उचाई 120 है तो इसको मैंने h1 बोला है और इसको मैंने क्या बोल दिया h2 बोल दिया कोई डाउट वाली बात नहीं है ठीक है आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि सर इसमें सब में r² आ रहा है सब में πाई आ रहा है तो आप इसको थोड़ा सा आसान बनाने के लिए πाई r² को common कर लीजिए common कर दिया भाई पाई r² को यहाँ पर बचेगा h1 minus यहाँ पर क्या बचेगा 2 बटे 3 r 2 बटे 3 r पाई r² बार जाएगा r तीन बार था एक बार बच जाएगा प्लस एक बटे 3 h2 एक बटे 3 h2 क्लियर है बाते हैं तक कोई डाउट वाली बात नहीं है अब आगे का काम क्या सब का मान उठा के रखो सब का मान इसमें उठा के आप रखेंगे तो पाई पाई का मान कुछ नहीं दिया तो 22 बटे 7 ले लिया r सब का एक जैसा है और r का स्क्वाइर हो रहा है r है 60 cm सब कुछ cm में है कि नहीं ये भी एक बार चेक कर लिया वैने ठीक है r है 60 cm, 60 का वर्ग कितना? 60 गुडे 60 h1, h1 कितना है बाई? 180 180, 180 माइनस ब्रैकेट में 2 बटे 3, r, r कितना है? r है 60 r है 60, प्लस 1 बटे 3, h2, h2 कितना है? 120 h2 कितना है? 120, 3 से 120 को कार दिया तो 40 आ चुका है और क्या कट रहा है? 2 बटे 3, गुडे 60 था, 3 से 60 को कार दिया तो 3, 2, 6, 20 आ चुका है और तो सब कुछ ठीक है आगे की कहानी देखेंगे यहां से बराबर, 22 बटे 60, गुडे 60, गुडे 60 ब्रैकेट का कहानी देखेंगे 180, अब यह देखो कितना हो गया? मैं डारेक्ट लिख रहा हूँ, उसको समझने की कोशिस करेंगी 20 गुडे 2, 40, 40 और 40 कितना 80? तो माइनस 80 हो जाएगा गुडे 180, 80 कितना हो जाएगा? 100, बटे कितना? 7, अब इनको गुड़ा करो, 22 को 6 से गुड़ा करेंगे, 6 दूना 12, और 6 दूना 12, 132 हो जाएगा, 22, चलो इसको गुड़ाई करलो न, गलत ना हो, 36 को 22 से गुड़ा करलो, 2, 6, 12, 2, carry 1, 2, 3, 6, और 1, 7, यहां भी बहत्तर आ जाएगा, और 2, 7, 2, 9, 792, कितना आ गया? 792 आ चुका है, 2 बार 0 यहां, 2 बार 0 यहां, तो 1, 2, 3, 4 बार 0, बटे में कितना? 7, इतना सेंटीमीटर क्यूब, इतना सेंटीमीटर क्यूब जो है, पानी इस बेलन में बच जा तो यहां पर 22 बन गया, 7, 21, और 1, 22 तो यह 10 बन गया, 7, 9, 7, 3, 10 तो यह 30 बन गया, 7, 4, 28 तो यह 2, यह 20 बन गया, 20 बन गया तो कितना हो जाएगा? 7, 2, 14, 6, 6, 60 बच गया, 7, 8, 6, 40, 40 बच गया, 7, 35, 50 बच गया, 7, 7, 49, इतना आ गया, इतना सेंटीमीटर क्यूब, इतना स मचे हुए सेथ पानि का आयतन जल्दी से इसका भी एक बाR आप स्क्रीन सोट लेंगे एक बार आप इसका भी स्क्रीन सोट लेंगे और अगर इसको Meter क्यूब में बनाना चाहते हैं आप जैसे संटीमीटर में बहुत बड़ा सा है तो तीन जोड़ा बनाएंगे जीरो का यह हो गया इतना सेंटी मीटर क्यूब तो दसमलो जो है अगर आप इसको मीटर क्यूब में बदलना चाहते हैं तो यहाँ पे कितने जीरो आ रहा है कुल मिलाके छे जीरो दसमलो छे स्थान इधर आ जाएगा कितना एक दो तीन चार पांच छे यहाँ पर आ जाएगा एक दस्मलो एक तीन एक आगे की बाते लिख लेना मीटर क्यूब तो यह दोनों ही आंसर सही है ज्यादा सही आंसर यह लग रहा है क्योंकि जब सेंटीमीटर क्यूब में इतना बड़ा बड़ा इतना ना उठीऄ उब तो आप उसको मीटर क्यूब में बदल लेंगे यह चीज़ आपको यह ट्रिक जो है आपको पता होनी चाहिए अगर मैं आपसे नमबर एट पर next question नमबर एट की तरफ एक बार इसको आप ध्यान से पढ़ेंगे तो इसमें दिया है एक गोलाकार काज के बरतन की एक बेलन के आकार की गर्दन है कुछ इस प्रकार का एक बरतन है आपके पास गोलाकार है देखो सुराही देखे हो कुछ उसी प्रकार का तो यहाँ पर तो यह गोला बना हुआ है और यहाँ पर क्या है बेलनाकार इसकी गर्दन है कुछ इस प्रकार की है न ऐसा आगे की कहानी क्या है जिसकी लंबाई आठ सेंटीमीटर है और व्यास कितना है दो सेंटीमीटर है मतलब इस जो बेलनाकार गर्दन है इसकी लंबाई आपको दी हुई है कितनी लंबाई है आठ सेंटी मीटर और इसका व्यास इसका व्यास कितना दिया हुआ है दो सेंटी मीटर तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी व्यास की आधी एक सेंटी मीटर क्लियर है बातें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है जबकि गोलाकार भाग का व्यास जो है 8.5 cm है तो इसकी तृज्ज्या कितनी हो जाएगी भाई इसकी तृज्या हो जाएगी 8.5 बटे 2 cm है न यह R1 हो गया और यह R2 हो गया क्लियर बातें इसमें भरे जा सकने वाले पानी की मात्रा माफ कर एक बच्चे ने यग्यात किया कि इस बरतन का आयतन कोई बच्चा था अब देखते हैं बच्चा नालायक है कि अच्छा बच्चा है है ना वो बाद में पता चलेगा आभी नहीं पता चलेगा इस बच्चे ने calculation किया और उसका अंसर आया 345 cm3 अब हमें चेक करना है कि क्या ये बच्चा सही उत्तर लाया है या नहीं तो ये आप decide करके बताएंगे कि ये बच्चा अच्छा है या नलायक है comment box में सबसे पहले हम इसको decide करते हैं कि इसका अंसर सही है या गलत है तो सबसे पहले बरतन का आयतन निकालोगे कैसे भाई बरतन का आयतन बरतन का आयतन निकालने के लिए आपको इन दोनों का आयतन आपस में जोड़ना पड़ेगा किसका किसका तो इस गोले का आयतन और इस बेलन का आयतन दोनों को आपस में आड़ करेंगे रहे हम लोग के ऱीनरेड़ हैं कि कॉपी चेक हो रही है इस बच्चे की कि इसका अंसर सही है या खुरत है बेलन का इतन का फॉर्मूला होता है भाई पाई ईर स्क्वाईर EPS और बेलन की जो त्रिज्या लिया हमने इर वं लिया है ट्लस गोलेगा आयतन होता है 4बते 3 πाई R क्यूब तो इसका R कितना है? R2 है. पाई common ले लिया 3.4 उसका मान भी रख दिया. पाई यहां से भी बाहर निकाल दिया यहां से भी बाहर निकाल दिया और उसको रख दिया हमने 3.1 यहाँ पर क्या बच गया R1 square H प्लस यहाँ पर क्या बच गया 4 बटे 3 R2 का cube solve करो भाई से solve करो 3 दस मलो 1 4 R1 का square R1 कितना है R1 है 1 R1 है 1 1 का square गुडे H कितना है H है 8 प्लस 4 बटे 3 4 बटे 3 R2 का cube R2 कितना है 8.5 divided by 2 इसका cube हो रहा है तो यह 3 बार गुड़ा होगा 1 बार 2 बार और 3 बार 2 दुना 4 से 4 को काड़ दिया और तो कुछ कट नहीं रहा है और तो सब बढ़ियां ठीक है आगे solve करेंगे यहाँ से क्या है यह 3 दस मलो 1 4 3 दस मलो 1 4 1 का वर 1 1 गुड़े 8 आठ 8 प्लस 8 प्लस अब यहाँ पर देखो क्या क्या चीज़े बची है नीचे 3 गुड़े 2 बच रहा है और उपर 8.5 8.5 8.5 3 बार इसका गुड़ा हो रहा है जब आप 8.5 को 8.5 से गुड़ा करते हैं तो इसकी ट्रिक तो पता ही होगी बाद में 25 आ जाएगा और इसका अगला नंबर कितना 9 8.9 72 तो जब दो बार गुड़ा किये तब तो आगया 72 2.5 एक बार और गुड़ा करना है दो बार कर दिया 2.5 दस मलो 2.5 आ गया इतना आ चुका है इन तीनों को गुड़ा करने पर कितना आ गया 6 1 4 6 1 4 1 2 5 और दस मलो कहां लगेगा एक अस्थान 2 अस्थान 3 अस्थान 3 अस्थान यहाँ पर बटे में कितना है देखो 3 गुड़े 2 6 बटे में कितना 6 सब बढ़िया कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहां तक एकदम बढ़िया चल रहा है ठीक है आगे की बात क्या 3 दस मलो 1 4 अब यहाँ पर कैसे सॉल्व करोगे यहाँ पर आप या तो 6 से इसको गुड़ा कर दो 6 से भाग कर दो इसको 6 से इसको उड़ा दो 6 करना में 6 और यह नहीं जाएगा तो 0 14 बन गया 6 दूना 12 दो 14 21 बन गया 63 अब इसको और इसको जोड़ेंगे तो बन जाएगा 102 और 8 कितना 110 दस मलो 3 5 4 110 दस मलो 3 5 4 और 3 दस मलो 1 4 को गुड़ा करेंगे थोड़ा सा कैलकुलेशन है है ना तो कैलकुलेशन से भागना नहीं है और बोर नहीं होना है अक्सर क्या होता है कैलकुलेशन देख के हमें लगता है जब हम लोग प्रैक्टिस करते हैं तो क्या करते हैं अच्छा इनको इनको गुड़ा करना है चलो हो जाएगा गुड़ा करना तो आता है चलो हो जाएगा ये गलती करते हो आप लोग फाइनल आंसर लेके आना है ठीक है या ये भी गलती करते हो तुरंत फोन निकाला अरे आंसर तो आ गया गुड़ा तो मैं एक्जाम में कर लूँगा ये नहीं रखना है हमेशा कॉपी पेन के साथ करोगे मैं भी तो यहां पे मैं चाहता तो अभी मेरे जेब में फोन है मैं फोन निकालता अच्छा ये है बच्चो टाइम जादा लग रहा है तो मुझे गुड़ा करना पड़ेगा और टाइम नहीं खराब हो इसलिए तो तरी देखो दिमाग है दिमाग आपको बहाने बताता रहेगा लेकिन उसको सुनना नहीं है है ना मन के बहाने नहीं सुनना है मेहनत करनी है और काम करना है जो मेहनत करेगा जो पेन चलाएगा उसी के नंबर बढ़ियां आएंगे तो यहां पर इसको हम गुड़ा करेंगे किसको 110 354 और क्या है 314 गुड़ा कर दो 4 से 4 चुक का 16, carry 1, 4 25 और 21, carry 2, 4 तिया 12, carry 1, 1, 4, 49 4, 4, 49 4, 1 से गुड़ा करेंगे, तो 4, 5, 3, 0, 1, 1 आ गया, 3 से गुड़ा करेंगे, 3 चुक का 12, 3, 15, 15 और 21, 16, carry 1, 3 तरिकर्नों और 21, carry 1, या पर 1, ठीक है जोरो दो 6, 4, 1, 4, 1, 5, 2, 7, 4, 1, 11, 6, 39, 10, 1, 11, 4, 1, 5, 4, 2, 6, 3, 1, 4 और 3 तो ये कितना आ रहा है गुड़ा करने पर 346, 5, 1, 1, 5, 6 दसमलों कहा लगाएगा 3, 2, 5 अस्थान पर सर अब आप लोग बताएंगे कि ये बच्चा लायक है या नालायक बच्चा है ना तो बिलकुल ये नालायक बच्चा है क्योंकि इसका आंसर गलत है आंसर सही कितना आएगा 346.5 cm3 तो इस प्रकार से हमने इस exercise में मतलब की प्रशनावली 12.2 में जितने भी question 8 तक important questions थे सबको हम आप से मिस ना हो इसलिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेंगे एक चोटी और जरूरी information इसके बाद से आज की class को हम यहीं पर complete कर रहे होगे जैसा कि आपको पता है magnet brains provide करता है high quality education with fully organized complete course and daily practice problems के साथ और यह हमारे top courses हैं जो English और Hindi दोनों ही मादधम में उपलब्द हैं हम यहाँ पर CBSC board के साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान board इन सभी boards की वेतरीन तयारी करवाते हैं और साथ साथ में Vedic Maths, Crash Course और Spoken English इनकी भी classes अवेलेबल हैं यह सब कुछ आपको YouTube पर बिल्कुल free of cost प्रोवाइड किया जाता है मतलब इनको देखने के लिए आपको किसी भी प्रकार का कोई पैड़ सब्सक्रिप्सर और नहीं करना पड़ता सब कुछ आपके लिए बिल्कुल निसुल्ख है आपको जरूरत है जबरजस्त मेनत करने की और अपने आने वाले board exam में एक बहतर score लेकर आने की इसके साथ यह आप grab कर सकते हैं e-notes और e-books जिसका link नीचे description box में दिया गया है और हमें other social media networks जैसे की facebook, instagram, twitter, telegram और whatsapp पर follow गरना बिल्कुल नहीं बुलना है तो ठीक अपना ध्यान रखेंगे, मिलते हैं अंगली class पर, thank you so much